जय हिंद दोस्तों, scholarships को लेकर बहुत बड़ी अपडेट मैं लेकर आया हूं। यूपी बोर्ड से इंटर पास करने वाले स्टूडेंट्स को दस हज़ार रुपये की स्कॉलरशिप दे रही है केंद्र सरकार। पूरी डिटेल्स जानेंगे इस scholarships के बारे में, video को पूरा देखें बिना skip किए। तो चलिए video को शुरू करते हैं। ये एक न्यूज़पेपर की कटिंग है आपके सामने, जिसमें आप देख सकते हैं लिखा हुआ है ग्यारह हज़ार चार सौ साठ मेधावियों को दस हज़ार सालाना वजीफ़ा। यूपी बोर्ड की 2020 इंटरमीडिएट परीक्षा में 80 परसेंटाइल से पास करने वाले ग्यारह हज़ार चार सौ साठ मेधावियों को केंद्र सरकार की ओर से स्नातक स्तर पर सालाना दस हज़ार रुपये की छात्रवृत्ति मिलेगी। बोर्ड ने बुधवार को छात्रवृत्ति के लिए योग्य छात्र छात्राओं का कट ऑफ जारी कर दिया है। विज्ञान, वाणिज्य व कला वर्ग में क्रमशः तीन सौ चौंतीस, तीन सौ तेरह व तीन सौ चार अंक पाने वाले ऐसे अभ्यर्थी जिनकी सालाना परिवार पारिवारिक आय आठ लाख रुपए से कम हो, वे आवेदन कर सकते हैं। विद्यार्थियों के विवरण मानव संसाधन विकास मंत्रालय एम एच आर डी की वेबसाइट पर उपलब्ध है, जो कि वेबसाइट है W W dot scholarship dot G O V dot in. ऐसे मेधावी छात्र छात्राएं जो किसी भी उच्च शिक्षण संस्थान के रेगुलर पाठ्यक्रम में, यानी कि नियमित, अगर आप प्राइवेट करते हैं तो आप जो है इस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। अगर आप रेगुलर पाठ्यक्रम में प्रवेश लेते हैं वे छात्रवृत्ति पाने के योग्य होंगे। पूर्व के वर्षों दो हज़ार सोलह, दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार अठारह व दो हज़ार उन्नीस में छात्रवृत्ति प्राप्त करने वाले छात्र छात्राएँ अपनी छात्रवृत्ति नवीनीकरण यानी कि रिन्यूअल के लिए इस वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन कर करें। सभी छात्र छात्राओं को अपना आधार बैंक खाता संख्या से लिंक कराना होगा। तो यदि आपने इसी वर्ष यूपी बोर्ड की इंटरमीडिएट के एग्ज़ाम्स 80 परसेंट से या उससे अधिक से पास किया है और ग्यारह हज़ार चार सौ साठ स्कॉलर्स की लिस्ट में आपका नाम तो होगा ही होगा, तो आप इस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आप इस स्कॉलरशिप को पा सकते हैं। साथ ही वे स्टूडेंट्स जिन्होंने विज्ञान वर्ग में तीन सौ चौंतीस नंबर तथा कॉमर्स में तीन सौ तेरह व जो आर्ट से पढ़ते हैं उन्होंने तीन सौ चार अंक या इससे अधिक पाया है, वो भी जो है नेशनल स्कॉलरशिप के लिए आवेदन कर सकते हैं। इनके लिए जो है ये एलिजिबिलिटी ज़रूरी है कि उनकी पारिवारिक आय आठ लाख रुपए से कम हो और उनका जो बैंक खाता हो वो उनके आधार नंबर से लिंक हो। तो ये अगर आपके रिलेशन में या और आपके फ्रेंड्स में कोई ऐसा स्टूडेंट्स है जो यूपी बोर्ड इंटरमीडिएट दो हज़ार बीस में अस्सी परसेंट टाइल या इससे अधिक से जो है इस वर्ष जो है पास हुआ है, या उसने विज्ञान वर्ग में 334 या इससे अधिक नंबर, या कॉमर्स साइड से पढ़ता हो तो 313 या इससे अधिक मार्क्स पाए हों, या आर्ट्स साइड से पढ़ा हो तो वो 304 नंबर या इससे अधिक जो है नंबर पाया हो, तो उसे ये video ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उसे भी जो है इस स्कॉलरशिप के बारे में पता चल पाए और वो भी स्कॉलरशिप के लिए आवेदन कर सके। और यदि आपने पूर्व के वर्षों 2016, 2017, 2018 व 2019 में छात्रवृत्ति प्राप्त किया था तो अपनी छात्रवृत्ति रिन्यूअल करने के लिए यानी कि नवीनीकरण के लिए www.scholarships.gov.in पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। याद रहे आपका जो बैंक अकाउंट हो वो आपके आधार से लिंक होना चाहिए। आगे के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे अपने मोबाइल से या पीसी से घर बैठे इस स्कॉलरशिप के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। जुड़े रहें हमारे channel thesmartedu4u के साथ।